चुनाव आयोग ने आगामी लोकसभा चुनाव से पहले पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों की घोषणा कर दी। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए चुनाव आयोग ने कई पहल किए हैं। इनमें Voter List में सुधार से लेकर मतदान केंद्रों पर सुविधाओं तक सबके लिए खास व्यवस्था करने की घोषणा हुई है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि Voter List में किसी को अपना नाम जुड़वाना है या फिर किसी तरह की गड़बड़ी ठीक करानी है तो इसके लिए 17 से 30 नवंबर तक अभियान चलाया जाएगा। उन्होंने कहा, घर घर सर्वे किया जाएगा। 17 अक्टूबर से 30 नवंबर तक पूरे देश में किसी को Voter List में कुछ चेंज करवाना है तो करवा सकते हैं। मतदाता बीएलओ यानी बूथ लेवल ऑफिसर या फिर सीधे वोटर हेल्पलाइन के जरिए Voter List में बदलाव करवा सकते हैं।
Now to start with, uh, from the Mizoram, the date of poll will be 7th November and date of, uh, counting would be 3rd, which is common of course for all the states, and elections in all these states would be completed by 5th of December. So date of, uh, poll is 7th November. Similarly, in case of Chhattisgarh, the f- elections would be in two phases. The date of poll would be 7th November and 17th November. The nominations after Mizoram in the for the two first phase of the Chhattisgarh would happen on, uh, 20th, the, the 13th, and the last date would be 20th, date of poll being 7th November, and for phase 2, 17th November. In Madhya Pradesh, uh, this, uh, coincides with the second phase of Chhattisgarh, and date of poll would be 7th November. So first Mizoram and the first phase of Chhattisgarh, then second phase of Chhattisgarh and one phase in Madhya Pradesh. Thereafter, Rajasthan, where, where the date of poll will be 23rd November in one phase entirely in Rajasthan. The date of issue of Gazette notification would be 30th October and date of counting for everyone being 3rd of December. Telangana would go last to the poll and date of poll is 30th November, with the date of issue of Gazette notification being 3rd of November. And, uh, the entire election process would be complete by 5th of December. So this is what is the schedule.
CEC Rajiv Kumar ने यह भी बताया कि बुजुर्ग एवं दिव्यांग मतदाताओं के लिए मतदान केंद्रों पर विशेष व्यवस्था की जाएगी। बुजुर्गों और दिव्यांगों को सीढ़ी चढ़ने या उतरने की जरूरत नहीं होगी और उनके सभी बूथ ग्राउंड फ्लोर पर ही होंगे। उनकी मदद के लिए मतदान केंद्रों पर वॉलंटियर्स तैनात होंगे और व्हील चेयर की भी सुविधा होगी। ऐसे मतदाताओं को लाइन में भी लगने की दरकार नहीं होगी। चुनाव आयोग ने उनके लिए घर बैठे मतदान की सुविधा दी है। वो फॉर्म 12 डी भरकर अपने पसंद के प्रत्याशियों को वोट डाल सकेंगे। चुनाव आयोग ने बताया, छत्तीसगढ़ को छोड़कर बाकी चार राज्यों में एक-एक चरण में ही चुनाव संपन्न हो जाएँगे।
छत्तीसगढ़ में दो चरणों में मतदान कराया जाएगा। सभी राज्यों के चुनाव परिणाम तीन दिसंबर को आएँगे। आयोग ने बताया, मिजोरम में सात नवंबर, छत्तीसगढ़ में सात और सत्रह यानी दो चरण में, मध्य प्रदेश में सत्रह, राजस्थान में तेईस नवंबर, जबकि तेलंगाना में तीस को वोट डाले जाएँगे। Video desk Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।